नमस्कार मैं हूँ कविता राणा एक फिल्म कर डायलोग है जिसमें एक अधिकारी अपने जूनियर अधिकारी के काम को देखकर कहता है काम अगर अच्छा है तो दिर से तारीफ करता हूँ चाहे वो कोई भी हो और ये बात दुनिया की दिगज कमपनी माइक्रोसॉफ्ट पर लागू होती है माइक्रोसॉफ्ट के संसाफक और गेट्स फाउंडेशन के कोच जियर्मेन बिल गेट्स ने केंदर सरकार की महतो कांची योजना आईश्मान भारत की जमकर तारीफ की है और इस योजना की लाउंचिंग के सौ दिनों में 6 लाग से ज्यादा मरीजोद्वारा लाब उठाए जाने पर आश्यर जतातुए भारत सरकार और प्रधान मंत्री मोधी की तारीफ की है गेट्स ने आईश्मान भारत की तारीफ करते हुए ट्वीटर पर लिखा आईश्मान भारत के पहले 100 दिन के मौके पर भारत सरकार को बधाई हो ये देखर अच्छा लग रहा है कि कितनी बड़ी तादाद में लोग इस योजना का फायदा उठा चुके हैं और आगे उठाने वाले हैं हम आपको ये भी बताते चलें कि आईश्मान भारत योजना की सफलता की कहानी स्वास्ते मंत्री नड़ा ने दो जन्वरी को ट्वीट कर बढ़ाई दी कि सरकार द्वारा लॉंच आईश्मान भारत योजना सो दिनों के अंदर ही 6,85,000 लोगों ने मुफ्त उप्चार करा कर फायदा उठाया है नड़ा ने आगे कहा कि आईश्मान भारत योजना का लाब लेने वाले लोगों की संखिया तेजी से बढ़ रही है बिल गेट्स ने इसी ट्वीट को रीट्वीट करते हुए भारत सरकार की तारिफ की है हम आपको बताते चलें कि मोधी सरकार ने पिछले साल 2018 के बजट में आईश्मान भारत योजना का एलान किया था पियो मोधी ने RSS विचारक दीन द्याल उपाद्याई की जियनती 25 सितंबर को आईश्मान भारत को लौच किया था जिसके तहत गरीब परिवारों को सालाना 5 लाग रुपे के मुफ्तिलाज की विवस्ता है जो भी हो प्रधान मंत्री मोधी की दूर दर्शी सोच और अब तक प्रियास से गरीब समाज के निचले पायदान पर खड़े लोगों के लिए प्रधान मंत्री ने एक बहतरीन योशना लाग कर लोगों के चेहरे मुस्कराने के लिए मजबूर कर दिया है तो अब इस योशना की सफलता से ये बात दावे के साथ कही जा सकती है कि प्रधान मंत्री मोधी ने जनता के लिए एक बहतरीन काम किया है